जय हिंद विद्यार्थियों, क्या हाल चाल सब बढ़िया। चलते हैं आज की बेहतरीन सी क्लास की ओर, क्योंकि पिछली क्लास में मैंने प्रमुख रूप से आपको गुप्त वंश के बारे में प्रमुख जानकारी देने का कार्य किया था, जो कि आपके एग्जाम के लिए तथा आपके जीवन के लिए अति महत्वपूर्ण होने का कार्य करता है। और आज मैं प्रमुख रूप से बात करूँगा समुद्रगुप्त के बारे बारे में, और ये भी भैया लगभग लगभग बहुत बड़ा चैप्टर है, यानी दो वीडियो में आपका ये समाप्त होगा। तो समुद्रगुप्त के बारे में आज थोड़ी सी चर्चा करेंगे और बकाया की कल कर लेंगे, जिससे कि पूरा चैप्टर मैंने बताया ना, किसी भी चीज़ को अधूरा नहीं छोड़ूँगा, पूरा कंटेंट आपको मैं पढ़ा दूँगा, पूरा पूरा history का जो निचोड़ है ना वो आपको दे दिया जाएगा Ramsetu batch के माध्यम से, चिंता मत करो बस, ठीक है। तो याद रखें, अगर आप सोचते हैं कि मुझे 2023 के अंत में एक बेहतरीन सी जॉब पानी है तो जुड़ जाना है सीधा future academy xyz से, क्योंकि यह आपको फ्री में बेस्ट कंटेंट, बेस्ट मटेरियल तथा बेस्ट टीम के साथ सारी चीज़ें प्रोवाइड कराने का कार्य करती है। चिंता तो करना नहीं है, पहली बात स्ट्रेस नहीं लेना है, चिंता नहीं करनी है, पढ़ना है, रेगुलरिटी रखनी है, वीडियो को पूरा देख लिया करें, रेगुलर रहेंगे तो जल्दी से सिलेक्शन ले लेंगे, अर्थात आप भटकते रहेंगे, दो नाव में सवार होकर निकलेंगे ना तो कहीं ना कहीं दोनों नाव डूब नाव डूब जाएँगे और आप डूब जाएँगे। इसलिए एक नाव में सफ़र करने का कार्य करो और हरि का नाम जपो और बढ़िया टेंशन मत लो। इस भवंडर रूपी इस भवंडर रूपी मुसीबत से भी जल्द निकल जाएँगे, एक बेहतरीन सा मुकाम हासिल हम कर लेंगे। याद रखना, यदि आपके जीवन में संघर्ष नहीं तो आपके जीवन में सफलता भी नहीं, क्योंकि संघर्ष उसी के जीवन में होता है जिसके जीवन में वाकई में सफलता लिखी होती है। याद रखिएगा इस बात को मेरी, क्योंकि हमेशा दिन के बाद रात आती है और दुख के बाद सुख होता है और हार के बाद ही जीत होती है। यदि आपका भी एग्जाम क्वालिफाई नहीं हुआ है ना तो चिंता मत करो, आगे होगा, क्योंकि हार के बाद ही जीत है। ये तो दोनों मिल भाई बहन जैसे हैं, सुख दुख हो गया है ना, हार जीत हो गया, ये कतई चिंता काहे करने, जीवन के इनको अपना जीवन में अपनाना सीखो। जहां हार को अपनाना सीखोगे तो जीत अपने आप भागती हुई आएगी, ठीक है। अब रखिएगा याद इस बात को, ठीक है। चलते हैं आज की बेहतरीन सी, जानदार सी, शानदार सी, गजब सी क्लास की ओर। बहुत गजब होने वाली है आज की क्लास। अगर बात करें हम समुद्रगुप्त के बारे में तो समझिए, यह चंद्रगुप्त प्रथम का पुत्र था। कहना सर ठीक है, ये तो हमें पता है, इतनी बात तो ठीक है। अगर एग्जामिनर पूछे कि बताइए समुद्रगुप्त के पिता का क्या नाम था, तो आपको पता होना चाहिए कि समुद्रगुप्त के पिता का नाम चंद्रगुप्त फर्स्ट था, ठीक है। आगे समझो, अगर वो कहे इसे प्राचीन भारतीय इतिहास का महानतम शासक में गिना जाता है। महानतम शासकों में क्यों गिना जाता है भाई साहब? बहुत गजब, जानदार, शानदार था ये। ये जो शासक था ना, इतना इतनी दम रखती था ना, बहुत दम। इसका घोड़ा तीन समुद्र का पानी पीता था। यानी तीन समुद्र का पानी का मतलब समझते हो? यानी तीन समुद्र का मतलब ये नहीं है कि पूरा समुद्र खाली कर देता, मतलब जहां पर वो पानी पीता था उसके तीन समुद्र उसके थे, यानी उसने जीत रखे थे। लगभग उसने दक्षिण भारत को पूरा जीत रखा था, तीन समुद्र का पानी पी सकता था।
समुद्रगुप्त का घोड़ा, समझिए इतना गजब, इतनी उसमें भाई साहब क्या बताएँ हम, पुराने लोगों की बात ही क्या करें। अभी कहते हैं ना अपने यहाँ, कहते हैं कि पुराने चावल ज़्यादा सहलाते हैं, भैया यही पुराने चावल हैं वो बहुत सहला गए, ठीक है। आगे समझो तो महत्तम शासकों में गिना जाता है, गिना क्यों ना जाए, गिना क्यों ना जाए कि तीन समुद्र का, तीन समुद्र का पानी पी रहा है इसका घोड़ा, अश्वमेध यज्ञ करवा रहा, अपने आप को विक्रमादित्य की उपाधि को धारण कर रहा, इसको हल्के में लेते हो। भारत का नेपोलियन, नेपोलियन कहा जाता है इसको। ये, ये हल्का व्यक्ति थोड़ी ना है, बहुत दम रखता है, ठीक है। आगे समझो, अगर पूछे यह कुमार देवी का पुत्र था, किसका पुत्र था? यह कुमार देवी का पुत्र था, अतः, अतः यह खुद को लक्ष्मी की ना, नाती कहता था। आपको अपने आप को खुद को क्या कहता था कि ना सर लक्ष्मी का नाती कहता था, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई, लक्ष्मी का नाती कहता था। कुमार देवी कौन थी? इसकी माँ थी। याद रखिएगा कि ना सर आपने कल तो मुझे पढ़ाया था कि चंद्रगुप्त प्रथम की पत्नी का जो नाम था वो लक्ष्मी कुमार देवी से इसका विवाह हुआ था, यानी इसकी जो माता हुई वो तो, वो तो कहना सर लक्ष्मी कुमार देवी हुई। भैया पहले क्या था, अपने यहाँ पितृसत्तात्मक हुआ करता था, हम लोग पितृसत्तात्मक मातृसत्तात्मक थे, सॉरी भैया, हम लोग पहले मातृसत्तात्मक थे, आज पितृसत्तात्मक हो गए, इसलिए पहले माता का नाम लिया जाता था और उसके बाद पुत्र का नाम होता था, है ना। ये तो आज हो गया, आपको बता दें पितृसत्तात्मक, ये बाबर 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 है ना, ये दे गए, ये हमारी संस्कृति को बिगाड़ गए। आपको बता दें पहले ही माता का पुत्र होता है, याद रखिएगा, माता देती देती है, माता क्या कहती है, माता ही बच्चे को जन्म देती है, इसलिए मात मातृ सत्रात्मक होना चाहिए। तो जो लक्ष्मी कुमार देवी थी ना, तो लक्ष्मी इसकी माँ का नाम था, किसकी? कुमार देवी की माँ का नाम था। और कुमार देवी का विवाह किससे हुआ था? कहना सर चंद्रगुप्त प्रथम से हुआ था। और कुमार देवी के पुत्र का क्या नाम था? तो कहना सर पुत्र का नाम था समुद्रगुप्त। और तो लक्ष्मी क्या था? लक्ष्मी कौन हुई? उसकी नातिन हुई, नाती हुआ। क्या हुआ? नाती हुआ। समुद्रगुप्त कौन हुआ लक्ष्मी का? कहना सर नाती हुआ, क्योंकि लक्ष्मी जो थी कुमार देवी की माँ थी और कुमार देवी चंद्रगुप्त प्रथम की क्या थी? पत्नी थी, और इन्हीं का जो पुत्र था वो समुद्रगुप्त था। इतनी बात समझ में आ गई? ये पता, ये सारी ये छोटी छोटी चीजें हैं ना, ये कोई क्लियर नहीं करवाता, लेकिन ये future Academy है भैया, ये सब कुछ करवाता है क्लियर, बिल्कुल आना चाहिए दिमाग में, बिल्कुल छप जाना चाहिए। क्या दिमाग में छपना चाहिए। इनके बचपन का नाम क्या था? कांच, कांच था, ठीक है। आगे समझो, समुद्रगुप्त की नीति आक्रामक थी। क्या थी नीति? आक्रामक थी। वो ज्यादा दिमाग ना लगाता था, वो तो कहता था भैया आक्रमण करो, खेल खत्म करो, सुपड़ा साफ करो, मान रहा तो मानो, ना मानो तो भागो। इसकी नीति क्या थी? विस्तारवादी भी थी। क्या थी? वो कहता था नहीं अपने साम्राज्य का विस्तार करूंगा, तभी तो उसने दक्षिण भारत को जीतने का कार्य किया था। ऐसे ही थोड़ी ना यार, मजाक रखा है का।
ठीक है, विस्तारवादी की नीति थी और आक्रमण कतई जहर का आक्रमण करता था, आक्रामक नीति थी। पहला कहा भैया राज्य को देना है कि नहीं देना है, उन्हें भैया अरे संक, इतना संकोच नहीं, युद्ध खत्म, टेंशन, इतने सोच विचार में युद्ध की घोषणा कर देता था वो, है ना। तो ये नीति आक्रमण, इसकी नीतियाँ जो थी आक्रामक थी और ये विस्तारवादी था। अतः ऐसे अशोक के, अतः ऐसे अशोक के विपरीत कहते हैं। क्या कहते हैं? अशोक के विपरीत कहते हैं। कहा कि भैया अशोक तो संत आदमी हो गए थे, अशोक तो संत आदमी हो गए थे, ठीक है, तो अशोक के विपरीत था ये, ठीक है। आगे समझो भैया, अखंड भारत, भारत को अखंड भारत इन्हीं लोगों ने बनाया। समुद्रगुप्त जैसे बड़े-बड़े शासक जो थे, इन्हीं लोगों ने अखंड भारत का निर्माण किया और भारत को ऐसे ही सोने की चिड़िया कहा नहीं जाता था। वाकई में भारत सोने की चिड़िया था। लोगों ने इसको इतना लूटा, बार-बार लूटा। आप एक बा-, एक बात मुझे बताइए कि आपके रक्त को अगर रोज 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 दो चार छः बूंद, रोज दो चार छः बूंद निकालती जाएँगे ना, तो आप कहीं ना कहीं आपके शरीर में रक्त खत्म होना प्रारंभ हो जाएगा। उसी प्रकार भारत का हाल हुआ, भारत से रोज धन लूटा गया, रोज धन लूटा गया। ये आक्रमणकारी आया, उन्होंने लूटा, यूरोपियन आए, उन्होंने लूटा, विदेश के आए, उनने लूटा, सबने लूटा ही लूटा तो है, लूटा ही लूटा तो है। हमारी पुरानी स्थिति सुधर ना पाई, पुराना धन रिकवर नहीं हो पाया और फिर लुट गए और फिर लुट गए और फिर लुट गए। इस कारण भारत में परिस्थितियाँ बहुत खराब हो गई थी। इस कारण नहीं तो भारत के सामने कतई कोई लग रहा कि यार, आप खुद सोचो, विदेश है जो आज भारत की वजह से बन गया, अन्यथा मैं इस बात की गारंटी देता हूँ उसके टाइम पर खाने को ना था। जब वहाँ पर लोग रोटी को तरसते थे तब तक्षशिला जैसे इंस्टीट्यूट, आपको बता, तक्षशिला जैसे विश्वविद्यालय में लोग पढ़ाई किया करते थे। वहाँ पर जब आने को अन्न नहीं था, यहाँ पर लोग अच्छे कपड़ों के साथ और बेहतरीन ज्ञान पढ़ रहे होते। अब ये तो ठीक है ना, कहते नहीं है हर कुत्ते का दिन आता है, वक्त वक्त की बात है, ठीक है, आज उसके साथ है, कल फिर अपने साथ होगा, ठीक है, चिंता नहीं करना है। आगे सुनो, इसने, इसने आर्यव्रत उत्तर भारत के वे राज्य हैं, इसने आर्यव्रत उत्तर भारत के वे राज्यों को जीता, जिस, जीतकर अपने सम्राट में मिला लिया। क्या मिला? अपने साम्राज्य या सम, अपने साम्राज्य, अपने साम्राज्य में, अपने साम्राज्य में मिला लिया। क्या किया? इन उत्तर भारत के वे राज्यों को जीतकर आर्यव्रत, आर्यव्रत यानी उत्तर भारत के वे राज्यों को जीतकर अपने साम्राज्य में मिलाने का कार्य किया। आगे समझो, आगे जबकि दक्षिणावर्त यानी दक्षिण भारत के बारह राज्यों को, बारह राज्यों को पराजित किया और उसने उससे क्या यानी कर यानी टैक्स की वसूली प्रारंभ कर दी। क्या कर दी? टैक्स की वसूली प्रारंभ कर दी। जैसे अभी टैक्स लगता है ना अपना, टोल टैक्स हो गया, खाद्य टैक्स हो गया, कृषि टैक्स, बहुत प्रकार के टैक्स होते हैं, तमाम प्रकार के टैक्स होते हैं। कहीं पर टैक्सों में छूट भी होती है, जैसे कृषि में टैक्स पर छूट है, है ना, बहुत जगह पर है। आगे समझो, इन्हीं विजय अभियान के कारण समुद्रगुप्त की तुलना नेपोलियन से कर दी गई। इन्हीं विजयों के कारण क्या कर दी गई? इतनी लगातार विजय हुई ना भाई साहब इसकी, इसको समुद्र की समुद्रगुप्त की तुलना नेपोलियन से कर दी गई, इसलिए बी ए स्मिथ द्वारा, इसलिए बी ए स्मिथ द्वारा, नोटेड your point विद्यार्थियों, बी ए स्मिथ द्वारा समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाने लगा। समुद्रगुप्त को क्या कहा जाने लगा? कहना सर समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाने लगा। इतनी बात समझ में आ गई भैया, कतई गजब चीजें थी वो तो। ठीक है, वक्त बदलते वक्त नहीं लगता, वक्त बदल गया। आज वही वही लोग जिनके यहाँ खाने को ना था, उन्होंने गुलाम बनाने का कार्य किया और इतनी ताड़ना दी ना भैया। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, भारत फिर अखंड भारत बनेगा, कतई कोई दिक्कत नहीं है, कतई कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हमने सीखा है, हमारे गुरुओं ने हमें सिखाया है कि दिन के बाद फिर रात होती है और रात के बाद ही तो भैया सुबह होती है और रात के बाद ही सुबह होती है। भारत की भी सुबह होगी, चिंता मत करो, ठीक है। अब देखो, पुराण में यह कहा गया है, क्या कहा गया है? पुराण में कहा गया है कि समुद्रगुप्त का जो घोड़ा था वो तीन समुद्र का पानी पीता था भैया, ये मैं बता चुका अभी, तीन समुद्र का पानी पीता था, अर्थात समस्त दक्षिण भारत पर, अर्थात समस्त दक्षिण भारत पर समुद्रगुप्त के, समुद्रगुप्त के सामने सब लोग क्या थे? नतमस्तक थे। नतमस्तक हो भी क्यों ना, क्योंकि भैया समुद्रगुप्त था, हल्के वाला हल्के फुसकू फुसकू बम ना थे, ये तो कतई जहर फटते थे, ठीक है ना। आगे समझो, इसने अश्वमेघ यज्ञ को करवाया। मैं भी एक दो बार और भी बता चुका हूं, अश्वमेघ कर्ता की इसने उपाधि को धारण किया। एक दो बार बहुत, एक दो बार भी बता चुका हूं आप लोगों को। अश्वमेघ यज्ञ क्या होता है? अश्वमेघ एक हवन होता है, एक पूजा होती है। पूजा के बाद एक घोड़े, जो घोड़ा होता है, अश्व यानी घोड़ा, घोड़ा को छोड़ दिया जाता है। वो जिस जिस राज्य में जाएगा वो राज्य किसका हो जाएगा? जिसने अश्वमेघ यज्ञ कराया होगा, उस सम्राट का हो जाएगा, उस शासक का हो जाएगा जिसने अश्वमेघ यज्ञ कराया है, जिसका घोड़ा है। और अगर वो अश्वमेघ अश्व को पकड़ लेता है तो उससे युद्ध छिड़ जाता है और फिर कतई जहर युद्ध होने का कार्य करता है। और फिर युद्ध होता है, यदि पराजय हो गई तो फिर कछु बचो ही ना है, वो तो वैसे ही चलो गो, जीत गए तो फिर उनका उनका पास गया। तो ये रहता अश्वमेघ यज्ञ में, जहां तक घोड़ा भागेगा, जिस जिस जमीन से निकल गया उस शासक की वो जमीन उसकी हो गई। ये अश्वमेघ यज्ञ हुआ करता था। और आपको पता होगा, श्री रामचंद्र जी ने भी, आपको बता दें, अश्वमेघ यज्ञ का आयोजन करवाया था। बहुत सारे शासकों ने अश्वमेघ यज्ञ का वो करवाया, आयोजन करवाया। जो शक्तिशाली राजा थे कहीं ना कहीं उन्होंने सबने सोचा कि नहीं, हमारे साम्राज्य का विस्तार होना चाहिए। देखो विस्तार भी बहुत प्रकार का होता था। पहले शादी करके भी विस्तार हो जाता था। उनकी लड़की थी, उनने शादी कर ली तो उसका जो राजपाट है ना वो सब उनको दहेज में दे दिया है। तो उनने कहा नहीं भैया मुंबई शहर तुम्हारा, उनने दे दिया। ऐसे इस तरीके से दहेज में भी, दहेज में भी क्या होता, सम्राट का विस्तार होता था। पहले लोग कहते नहीं है दस दस रानियाँ, पंद्रह पंद्रह रानियाँ रख लेते, काहे को रख लेते भैया? सम्राट का विस्तार करना था, क्योंकि विस्तार होगा तो टैक्स भी अच्छा आएगा, और टैक्स जब अच्छा आएगा तो कहीं ना कहीं जब पैसा ज़्यादा होगा तो चीज़ें भी अच्छी होंगी। तो भैया ये थी आज की क्लास। इसके अलावा चलते हैं एक बेहतरीन से रिवीजन की ओर, देख लेते हैं। रिवीजन भी बहुत जानदार शानदार होने वाला है। यह चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त प्रथम का पुत्र था। इसने प्राचीन भारत के इतिहास को महत्तम शासकों में गिना जाता है। यह कुमार देवी का पुत्र था आता है। यह खुद को खुद को लिच्छवी का नाती, लक्ष्मी का नाती कहता था। इसने बचपन में, बचपन का नाम कंच था। आपको बता दें समुद्रगुप्त की नीति आक्रामक तथा विस्तारवादी थी, जो कि अशोक के बिल्कुल विपरीत थी। इसने आर्यव्रत यानी उत्तर भारत के राज्यों को जीतकर अपने साम्राज्य में मिला लिया, जबकि दक्षिण व्रत यानी दक्षिण भारत के बारह राज्यों को पराजित किया और उसने अपने, उसने उससे कर वसूल यानी टैक्स वसूलना प्रारंभ कर दिया। इन्होंने विजय, इनके विजयी अभियान अभियान के कारण समुद्रगुप्त की तुलना नेपोलियन से करने लगी और B A Smith, noted your point भैया जी, बी ए स्मिथ द्वारा समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाने लगा। पुराणों में यह कहा जाता है कि समुद्रगुप्त का घोड़ा तीन समुद्र का पानी पीता था, अर्थात समस्त दक्षिण भारत पर, समस्त दक्षिण भारत पर समुद्रगुप्त के सामने नतमस्तक थे। इसने अश्वमेध यज्ञ करवाया था तथा अश्वमेधकर्ता की उपाधि को भी धारण किया था। बकाया की कर बकाया की चर्चा जो है वो कल प्रमुख रूप से करेंगे और समुद्रगुप्त को आप समापन करेंगे, उसके बाद अगले चैप्टर की ओर चलेंगे। मैं बता रहा हूँ चीज़ें बहुत बढ़ी गई हैं, लेकिन इस बात का दुख नहीं है, चीज़ें बढ़ गई हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बढ़ जाने दो। आप सोचते हैं ना कि सर जी जल्दी जल्दी करा दें, शॉर्ट में करा दें, भैया शॉर्ट वाला काम होगा तो वह शॉर्ट ही वाला रहेगा। फिर आप एग्जाम में ये मत कहना कि नहीं सर पूरा फंसना चाहिए। जब हम पूरा आपको पढ़ा रहे तो फंसेगा, चिंता है ही नहीं, साला कहाँ से देगा एग्जामिनर, हम तो पूरा पढ़ के जाएंगे, बचेगा ही नहीं, कहाँ से उखाड़ेगा क्वेश्चन। इस तरीके से चीज़ें, चिंता मत करो, ठीक है। तो भैया जो विद्यार्थी नए हैं वो जल्दी से वीडियो को लाइक कर लेंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और शेयर करके आएंगे अपने यार दोस्तों और चाहने वालों के साथ, क्योंकि आज की जो वीडियो थी कहीं ना कहीं बेहतरीन गजब और लाजवाब होने का कार्य कर रही थी। इन्हीं चंद शब्दों के साथ विदा लेना चाहूँगा। जीवन में आनंदित रहिएगा और आगे बढ़ते रहिएगा। Thanks for watching. और इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। इसके अलावा टेलीग्राम से जुड़ना चाहते तो टेलीग्राम पर भी जुड़ जाइए, नीचे डिस्क्रिप्शन की लिंक पड़ी हुई है, वहाँ से जाकर टेलीग्राम पर भी जुड़ सकते हैं। इस साथ वीडियो समाप्त करते हैं। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।